नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
नंदीग्राम में गिरी ममता। पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी को पैर में चोट लगने के बाद उन्होंने सीने में भी दर्द की शिकायत की है। बता दें, इसके बाद उन्हें फिलहाल कोलकाता स्थित एसएसकेएम अस्पताल के ट्रामा सेंटर में ले जाया गया है। अस्पताल में ममता बनर्जी के भतीजे अभिषेक बनर्जी भी पहुंच गए हैं। यहां पर काफ़ी संख्या में तृणमूल समर्थक भी पहुंच गए। बता दें, अस्पताल में ममता बनर्जी का इलाज करने के लिए छह सदस्यीय मेडिकल बोर्ड का गठन उनके अस्पताल पहुंचने से पहले ही कर दिया गया था। मौसम विभाग ने 12 और 13 मार्च को रांची समेत राज्य के अन्य हिस्सों के लिए चेतावनी जारी की है। बता दें, रांची में 11 मार्च से 13 मार्च तक आंशिक बादल छाए रहेंगे, साथ ही मेघ गर्जन के साथ हल्की बारिश हो सकती है। जबकि राज्य के पश्चिमी हिस्से, पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सिमडेगा, सरायकेला, खरसावां और मध्य झारखंड के रांची, बोकारो, गुमला, हजारीबाग, खूंटी और रामगढ़ में गर्जन के साथ वज्रपात की संभावना जाहिर की गई है। झारखंड के उनचालीस खिलाड़ियों को जल्द मिलेगी नियुक्ति पत्र। मुख्यमंत्री सिमडेगा पहुंचे झारखंड के मुख्यमंत्री hemant Soren ने जल्द उनचालीस खिलाड़ियों को नियुक्ति पत्र देने की घोषणा की है। बता दें, सीएम ने कहा कि खेल और खिलाड़ियों को बढ़ावा देने के लिए सरकार लगातार प्रयास कर रही है। इस सिलसिले में सभी जिलों में खेल पदाधिकारी नियुक्त किए गए हैं। वहीं खिलाड़ियों की सीधी नियुक्ति भी सरकार कर रही है। झारखंड खेल नीति 2020 बनाकर खिलाड़ियों की सीधी नियुक्ति के लिए चयन किया गया है। उन्होंने कहा कि नई खेल नीति एक दीर्घकालिक योजना है। इसमें राज्य के खेल संस्कृति को और बेहतर बनाने के लिए काम किए जाने हैं। झारखंड के आठ शहरों को प्रदूषण मुक्त बनाने के लिए सरकार की योजना तैयार। राज्य के आठ शहरों में चलने वाले ऑटो को प्रदूषण मुक्त करने को लेकर सरकार आर्थिक मदद देगी। बता दें, इन शहरों में रांची, धनबाद, चाईबासा, रामगढ़, हजारीबाग, पाकुड़, दुमका और साहिबगंज शामिल है। ऑटो को इलेक्ट्रिक या सीएनजी में बदलने के लिए सब्सिडी दी जाएगी। बता दें, केंद्र के निर्देश पर इन शहरों को क्लीन एयर एक्शन प्लान नामक योजना के तहत लिया गया है। निजी ऑटो चालकों को पच्चीस हजार रुपये तक की आर्थिक सहायता मिलेगी। सिमडेगा में ग्यारहवीं सब जूनियर नेशनल हॉकी शुरू। झारखंड के सिमडेगा में ग्यारहवीं sub junior national women hockey championship का उद्घाटन मुख्यमंत्री hemant Soren ने बॉल हिट कर किया। बता दें, वे लगभग एक बजे रांची से सिमडेगा पहुंचे। उद्घाटन कार्यक्रम में पद्मश्री मुकुंद नायक कलाकारों संग कार्यक्रम प्रस्तुत कर रहे हैं।
सिमडेगा में बनेगा अंतर्राष्ट्रीय स्तर का एक और एस्ट्रोटर्फ स्टेडियम। मुख्यमंत्री hemant Soren ने सिमडेगा में एक और अंतर्राष्ट्रीय स्तर का स्टेडियम बनाए जाने की घोषणा की है। बता दें, मुख्यमंत्री ने मंच से प्रस्तावित नए स्टेडियम के प्रारूप की घोषणा की। उन्होंने कहा कि यह स्टेडियम सभी आधुनिक सुविधाओं से लैस होगा। यह करीब छः एकड़ परिक्षेत्र में फैला हुआ होगा। इसमें वॉलीबॉल की भी सुविधा होगी। सभी गोल्ड मेडलिस्ट खिलाड़ी की सीधी बहाली राज्य में की जाएगी। म्यांमार के रोहिंग्या मुसलमान झारखंड के लिए सिरदर्द। म्यांमार के रोहिंग्या मुसलमान अवैध रूप से भारत में प्रवेश कर गए और अब देश के विभिन्न राज्यों में चोरी छिपे रह रहे हैं। बता दें, झारखंड के भी कई हिस्सों में इनकी उपस्थिति की सूचना आए दिन मिलती रही है। पूर्व में जारी खुफिया रिपोर्ट भी इस बात का खुलासा कर चुकी है कि समय रहते इन्हें चिन्हित नहीं किया गया तो आने वाले समय में ये रोहिंग्या मुसलमान झारखंड की विधि व्यवस्था के लिए सिरदर्द साबित होंगे। वन विभाग ने बनाया अग्निरोधक दस्ता। गर्मियों में जंगलों में आग लगने की घटनाएँ बहुत होती है। आग पर काबू पाने के लिए इस बार वन विभाग ने अग्निरोधक दस्ते का गठन कर दिया है। बता दें, यह अग्निरोधक दस्ता अब जंगल में आग लगने की सूचना पर फौरन मौके पर पहुंचेगा और वहां आग बुझाएगा। साथ ही जंगलों में गश्त कर यह देखेगा कि कहीं आग तो नहीं लगी है। बता दें, महिलाओं में रेंज के रेंजर आर के सिंह ने अग्निरोधक दस्ते का गठन किया है। भाजपा ने जारी की स्टार प्रचारकों की सूची। पश्चिम बंगाल विधानसभा चुनाव के लिए भाजपा ने अपने स्टार प्रचारकों की सूची जारी कर दी है। बता दें, कई बड़े नामों के साथ झारखंड के भी कई नेता भी इसमें शामिल हैं। जनजातीय मामलों के केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा, झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी और रघुवर दास पश्चिम बंगाल विधानसभा चुनाव में भाजपा के स्टार प्रचारकों में शामिल हैं। भारत में इक्कीस हज़ार आठ सौ चौदह नए संक्रमित की पुष्टि हुई है। भारत में कुल मौत की संख्या एक लाख अंठावन हज़ार दो सौ तेरह है। वहीं भारत में एक्टिव केस की संख्या एक लाख पचासी हज़ार छः सौ पैंसठ है। रांची में आर्मी भर्ती रैली शुरू। राजधानी रांची के मोराबादी मैदान में बुधवार की सुबह से सेना भर्ती प्रक्रिया प्रारंभ हो गई है। बता दें, सुबह की पहली किरण के साथ अलग अलग टोलियों में बैठाए गए युवाओं के बीच प्रतियोगिता प्रारंभ हो गई। सेना के अधिकारियों की देखरेख में युवाओं को दौड़ाया जा रहा है। इसके आधार पर आगे की चयन प्रक्रिया के लिए युवाओं का चयन किया जा रहा है। रांची में ग्रीन कार्ड का वितरण 12 व 13 को। झारखंड राज्य खाद्य सुरक्षा योजना के अंतर्गत ग्रीन राशन कार्ड का वितरण 12 और 13 मार्च को किया जाएगा। बता दें, रांची उपायुक्त के आदेश के आलोक में विभिन्न अंचलों में ग्रीन राशन कार्ड समारोह आयोजन कर लाभुकों को राशन कार्ड उपलब्ध कराए जाएंगे। इसमें नगड़ी, नामकोम, बड़गाई, अरकोड़ा, हेहल और शहर अंचल में ग्रीन राशन कार्ड समारोह का आयोजन किया जाएगा।
पेयजल मंत्री को नहीं पता कि चापाकल की मरम्मत कौन सा विभाग करता है। झारखंड में बढ़ते तापमान का असर बुधवार को बजट सत्र के दौरान देखने को मिला। बता दें, प्रश्नकाल के दौरान कई विधायकों ने चापाकल की वर्तमान स्थिति, सरकार की तैयारी, लंबित जलछाजन योजना, बागमारा के बीसीसीएल क्षेत्रों में पेयजल की समस्या को लेकर काफी देर तक सवाल जवाब होता रहा। सदन में मुख्य विपक्षी दल बीजेपी के विधायकों ने पानी के संकट पर जमकर हंगामा किया। उनके सवालों पर कई बार सरकार घिरती हुई नजर आई। बता दें, बीजेपी विधायक की ओर से कार्रवाई के दौरान विधायक और सांसद निधि ने स्थापित चापाकल की मरम्मत का सवाल उठाया। इस पर पेयजल स्वच्छता मंत्री मिथिलेश ठाकुर ने कहा कि उन्हें अभी इस बात की जानकारी नहीं कि इन चापाकलों की मरम्मत कौन सा विभाग कराता है। अपने गृह जिले में पढ़ा सकेंगे शिक्षक। विधानसभा के बजट सत्र के दौरान बुधवार को संसदीय कार्य मंत्री आलमगीर आलम ने कहा कि सूबे के शिक्षकों को उनके गृह जिले में तबादले की मांग पुरानी है। सरकार शिक्षकों को उनके गृह जिलों में स्थानांतरित करने का विचार रखती है। बिना नियमावली में संशोधन के यह मुमकिन नहीं है। सरकार सभी पहलुओं पर विचार करके नियमावली में संशोधन पर विचार करेगी। उन्होंने यह जानकारी विधायक मथुरा महतो के ध्यानाकर्षण पर दी। रांची पहाड़ी मंदिर में नहीं निकलेगा शिव बारात। कोरोना वायरस संक्रमण को देखते हुए इस बार महाशिवरात्रि के अवसर पर झारखंड की राजधानी रांची के पहाड़ी मंदिर में शिव बारात नहीं निकाली जाएगी। बता दें, इसकी जगह शिव पार्वती जयमाला समारोह का आयोजन होगा। रांची टाटा फोर लेन का काम जून तक करे पूरा, हाईकोर्ट। झारखंड हाई कोर्ट के जस्टिस अपरेश कुमार सिंह व जस्टिस ए के चौधरी की अदालत में रांची टाटा फोर लेन के बाकी बचे काम के मामले में बुधवार को सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान अदालत ने मौखिक रूप से कहा कि बाकी बचे काम में एनएचएआई तेजी लाए और सड़क का काम जून 2021 तक पूरा करे। झारखंड में जेल कर्मी होंगे अस्थायी। झारखंड राज्य की जेलों में अनियमित रूप से कार्यरत एक सौ तिरासी काराकर्मियों की सेवा नियमित करने की घोषणा हो चुकी है। बता दें, झारखंड हाई कोर्ट के आदेश के आलोक में राज्य सरकार ने अस्थायी करने संबंधित आदेश जारी किया था। अब इसके लिए सेवा शर्त भी जारी कर दी गई है। सेवा शर्त के अनुसार एक कर्मी दो साल तक प्रोबेशन में काम करेंगे। वहीं अस्थायी किए जाने वाले सभी एक सौ तिरासी काराकर्मी वैसे हैं जिन्होंने कम से कम दस साल या इससे अधिक अवधि तक अपनी सेवा दे दी है। हजारीबाग बरही फोर लेन पर टोल टैक्स शुरू। हजारीबाग बरही फोर लेन पर बुधवार सुबह नौ बजे से टोल प्लाजा की शुरुआत हो गई है। बता दें, इसके साथ ही यहां पर वाहनों से टोल टैक्स की वसूली भी प्रारंभ हो गई है। स्थानीय लोगों को छूट देने की मांग को लेकर लंबे आंदोलन के बाद टोल प्लाजा संघर्ष समिति और संवेदक की सहमति के बाद इसे प्रारंभ किया गया है।
झारखंड के तीस हजार गांवों में सिद्धू कान्हू क्लब बनाए जाएंगे मुख्यमंत्री। झारखंड में सिमडेगा जिले के एसएस बालिका उच्च विद्यालय स्थित एस्ट्रोटर्फ ग्राउंड में ग्यारहवीं हॉकी इंडिया राष्ट्रीय महिला सब जूनियर हॉकी प्रतियोगिता शुरू हो गई। बता दें, मुख्यमंत्री ने कहा कि खेल प्रतिभाओं को प्रोत्साहित करने के लिए हर प्रयास किया जाएगा। मुख्यमंत्री ने घोषणा की कि राज्य के तीस हजार गांवों में सिद्धू कान्हू क्लब बनाए जाएंगे और हर एक क्लब को खेल गतिविधियों के लिए पच्चीस हजार रुपये दिए जाएंगे। साथ ही गुमला, सिमडेगा, खूंटी और रांची जिलों में पंद्रह विद्यालयों में खेल मैदान का निर्माण किया जाएगा। रांची में पंचानवे हजार छात्रों को छात्रवृत्ति के लिए सत्यापन पूरा। रांची जिले में विभिन्न संस्थानों में पढ़ने वाले छात्रों की पोस्ट मैट्रिक छात्रवृत्ति भुगतान की मंजूरी देने के मामले पर बुधवार को उपायुक्त छवि रंजन की अध्यक्षता में बैठक हुई। बैठक में जिला कल्याण पदाधिकारी ने बताया कि जिले के विभिन्न संस्थानों के करीब एक लाख छात्रों ने छात्रवृत्ति के लिए आवेदन दिया है। इनमें करीब पंचानवे हजार के आवेदन सत्यापन कर लिए गए हैं। सिपाही नियुक्ति को लेकर दायर याचिका खारिज। झारखंड हाई कोर्ट के जस्टिस एस के द्विवेदी की अदालत ने सिपाही बहाली मामले में दाखिल याचिका सुनवाई के बाद खारिज कर दी। बता दें, प्रार्थी का कहना था कि उक्त बहाली में महिलाओं की सीट आरक्षित की गई थी, लेकिन नियुक्ति के बाद भी पद खाली रह गए। ऐसे में उस पद पर पुरुषों की नियुक्ति की जाए। इस पर जेएसएससी के अधिवक्ता संजय पिपरवाल व प्रिंस कुमार सिंह ने अदालत को बताया कि नियुक्ति नियमावली में ही महिलाओं के तैंतीस फीसद पद पर आरक्षित किए गए हैं। ऐसे उस पद पर नियुक्ति के लिए बदलाव नहीं किया जा सकता। इसके बाद कोर्ट ने याचिका खारिज कर दी। पेट्रोल पंपों पर प्रदूषण जांच केंद्र नहीं मिलेंगे तो रद्द होगा लाइसेंस। रांची शहर के जिन पेट्रोल पंपों पर प्रदूषण जांच केंद्र नहीं रहेगा उनका लाइसेंस रद्द कर दिया जाएगा। बता दें, इसके लिए सभी तेल कंपनियों और पंप संचालकों को एक माह का समय दिया गया है। इस अवधि में जांच केंद्र नहीं पाए गए तो उनके खिलाफ कोर्ट के अवमानना का मामला दर्ज करने के साथ पंप के लाइसेंस रद्द कर दिए जाएंगे। तेरह मार्च से हर शनिवार को नो कार अभियान। साइकिलिंग को बढ़ावा देने के लिए तेरह मार्च से शुरू हो रहे हर शनिवार को नो कार की तैयारी में रांची नगर निगम जुट गया है। बता दें, बुधवार को नगर आयुक्त मुकेश कुमार ने झारखंड विधानसभा अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो से मिलकर उन्हें अभियान की जानकारी दी। साथ ही अपील करते हुए कहा कि वे सत्र के दौरान स्थानीय विधायक आने जाने के लिए साइकिल का इस्तेमाल करें।
झारखंड में जूनियर डॉक्टरों की हड़ताल खत्म। स्वास्थ्य सचिव के के सोन व रिम्स निदेशक के साथ जूनियर डॉक्टर एसोसिएशन प्रतिनिधियों की हुई वार्ता के बाद राज्य के छह मेडिकल कॉलेजों में तीन दिनों से जारी हड़ताल समाप्त कर दी गई है। बता दें, जेडीए अध्यक्ष डॉक्टर विकास कुमार ने बताया कि हड़ताल समाप्ति की घोषणा कर दी गई है। गुरुवार से RIMS Ranchi, PMCH Dhanbad, MGM Jamshedpur के अलावा दुमका, पलामू व हजारीबाग मेडिकल कॉलेजों में पूर्व की भांति ओपीडी का संचालन किया जाएगा। झारखंड में इस हफ्ते पाँच दिन बंद रहेंगे बैंक। बैंक कर्मचारियों के नौ संगठनों से जुड़ी संस्था United Forum of Bank Unions ने 15 और 16 मार्च को बैंकों में राष्ट्रव्यापी हड़ताल की घोषणा की है। बता दें, हड़ताल का आह्वान सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों के निजीकरण के खिलाफ किया गया है। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.